वालेवूर इन्डेश्टी के सुपर्ष्टर सनी पाजी इस समय जो कि अगर उनकी आने वाली फिलमों की बात की जाらいे तो कई सारी फिलमे हैं जो लाइन में लगी हैं लेकिन सनी पाजी का कहना है कि अगर मेरी कोई फिलम अगर आ रही होगी तो मैं खुद जो कि अपने social media account पर जो कि पोश्ट करूँगा जिससे लोगों को सहां विस्वास हो जाएगा कि मेरी ये फिलम आनी तैं है दोस्तो आप लोगों को बदा दे सनी पाजी ने अपने social media account पर जो कि सफर फिलम से जुड़े ही पोश्टो की लुक डाले हैं जो लोगों को उमीद है कि सनी पाजी की फिलम सफर आ रही है इसकी सूटिंग भी चल रही है लेकिन दोस्तो क्या आप लोग जानते हैं कि आखिर सफर फिलम के श्टार काश्ट की क्या फीश होने वाली हैं दोस्तो आईए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि कैसे श्टार कितना कितना फीश ले रहे हैं दोस्तो आप लोगों को बता दे गदर टू ब्लोकबाश्टर होने के बास सनी पाजी ने अपनी फीश थोड़ी बढ़ा दी है आप लोगों को बता दे हिंदुस टाइम्स की रिपोर्ट्स के मताबिक बताया जा रहा है कि सनी पाजी ने जुकि पर फिलम चार्ट जोकि 50 करोड रुपे कर रहे हैं यूकि आप लोग सबूत के साथ हिंदुस टाइम्स की रिपोर्ट्स के मताबिक देख सकते हैं वहीं आप दोस्तो सलमान खान किसी भी स्टार के अगर फिलम में कैमू करते हैं तो सलमान खान एक रुपया भी चार्ज नहीं करते हैं चाहे वो साथ खान के साथ हो चाहे या अधर सूपर स्टार के साथ हो और सनी पाजी अगर सलमान खान की फिलमों में अगर कोई एंट्री करते हैं कैम करते हैं तो सनी पाजी भी एक रुपया चार्ज नहीं करते वहीं आप लोगों को बताना चाहेंगे जो कि साउथ की एक्टर सिंबरन की बात की जाए तो सिंबरन भी जो कि 5-6 करोड रुपय जो कि फिलम के लिए वो चार्ज कर रही है जिहां आपने विर्कुल सही सुना 5-6 क सिंबरन को दिये जा रहे हैं आप लोगों को बता दे वहीं और भी जो कि अहर सल्विट्री जो कि इस फिलम में नजार आने बाला है और इस फिलम में जो कि दर्शन जर्श्वाल भी जो कि देखने को मिलने वाले हैं हाला कि दोस्तों अभी इनके जो कि कि कितनी फिस ले रह वही सलमान खान के हमने बात की है कि सलमान खान जो कि फिलम में कैमो करने के लिए एक पैसा चार्ज नहीं करते हैं क्योंकि सनी पाजी और सलमान खान हमेशा से एक बड़े दोस्त रहे हैं इन दोनों का एक अच्छा नाता है और सनी देवल और सलमान खान एक दूसरे के फिलम म बाते बताई हैं ये विल्कुल जायज है